Hello everyone, welcome to in my YouTube channel UPSC academy. तो आज की जो हमारी वीडियो है चैप्टर नंबर 13 है साउंड। ठीक है, तो यहाँ पर आपको साउंड के बारे में पढ़ेंगे। तो साउंड सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि what is sound. तो साउंड जो हमारी है वो एक तरह का एनर्जी है। ठीक है, तो साउंड जो यहाँ तो आपका इस वाले चैप्टर में यहाँ नहीं लिखा होगा, बट आगे के लिए आप हमेशा याद रखना है कि साउंड जो होती है is a type of energy होती है। अब यहाँ पर जो चैप्टर में लिखा है उसको देख लेते हैं फटाफट। देखो यहाँ लिखा है how do you come to know that the period is over. तो जो आपके स्कूल में जो पीरियड होता है वो कैसे पता चलता है कि पीरियड हमारा ओवर हो गया, कि फर्स्ट पीरियड ख़त्म हो गया, कि सेकंड पीरियड ख़त्म हो गया। ठीक है, उसमें क्या होता है, एक घंटी होती है, वो बजाते ही बजाते हैं। तो वहाँ पर क्या होगा कि जब वो जो बेल होती है जब वो बजती है तो आपके कानों तक उस बेल की आवाज़ आती है। तो उस बेल की जब आवाज़ आएगी तभी आपको पता चलता है कि पीरियड ओवर हो गया। और जो बेल की आवाज़ है वही क्या है, वो जो आपके कानों तक जो आ रही है वो क्या है, वो साउंड है। ठीक है, कहना you come to know that easily that someone is at door when knocks और hear a sound of the door bell. तो डोर बेल या फिर आप जो है वो कोई आपके गेट पर आकर नॉक करता है तब आपको पता चलता है कि हाँ गेट पर कोई आया या बाहर कोई है, है ना। Most of the time you can make out that someone is approaching you by just hearing the footstep. कभी कभी हम जो है वो घर में होते हैं तो आवाज़ आती है, पैरों की आवाज़ आती है कि कोई हमारी तरफ आ रहा है, ऐसा हमको पता चलता है, नहीं पता चलता है। अब यहाँ बात करें आगे, कहना कि you might have played a game called hide and seek. तो एक और गेम के बारे में बताया कि हाइड एंड सीक जो हम गेम खेलते हैं उस गेम में होता है क्या है कि एक पर्सन को आप क्या कर देते हैं, वो उसको काली पट्टी या कोई भी पट्टी जो है वो बांध देते हैं उसके सर से, उसके आंखों से, जिससे कि उसको दिखे नहीं। और उसके बाद जो है वो रिमेनिंग प्लेयर्स जो है वो एक इधर उधर जो है वो हाइड हो जाते हैं, छिप जाते हैं। उसके बाद जो है वो जो ब्लाइंड फोल्डेड पर्सन है जिसको आपने जो है आंखों में पट्टी बांध रखी है, वो गैस कर लेता है कि कौन सा प्लेयर जो है वो मेरे पास है। कैसे वो उस चीज़ को गैस करता है, टू here the sound. ठीक है, तो विद the help of जो साउंड है, जो उसके रिमेनिंग प्लेयर्स हैं वो बोल रहे हैं, तो उनकी कुछ ना कुछ आवाज़ सुन के, जो उन्होंने कुछ भी बोला तो उसकी आवाज़ सुन के वो आराम से उनको गैस कर लेता है कि ये आवाज़ जो है वो किसकी है। और जिसकी आवाज़ ज़्यादा तेज़ या पास उसको लगेगी कि पास की आवाज़ आ रही है, तो उसको वो गैस कर लेगा कि ये वाला जो दोस्त है हमारा वो क्लोजेस्ट पर्सन है। ठीक है, अब यहाँ नेक्स्ट बात करते हैं कि sound plays an important role in our life. तो हमारी लाइफ में जो साउंड है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। आप देख लें कि आप अगर ऐसा सोचें कि अगर साउंड ना हो तो क्या होगा, आप कोई आपसे कुछ बोलेगा आपको सुनाई नहीं देगा, है ना, आप समझ ही नहीं पाओगे। या फिर आप जैसे कोई मूवीज़ देख रहे हैं उनमें साउंड होती है, अगर वो साउंड ना हो, विदाउट साउंड, बिना साउंड के मूवी देखने की कोशिश करें, क्या आपको समझ में आएगी? नहीं आएगी। It helps us to communicate with one another. तो साउंड की हेल्प से हम क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, एक दूसरे की बात को समझते हैं। ठीक है, we hear a variety of sounds in our surrounding. हमारे आसपास बहुत सारी जो साउंड्स हैं वो हम सुनते हैं, वैरायटी ऑफ साउंड बहुत टाइप की। अगर आप घर के बाहर रोड पे खड़े हैं आपको कितनी साउंड्स आवाज़ सुनाई देंगी। कभी किसी जानवर की हो सकती है, किसी कोई भी आपका वर्ड्स है उसकी हो सकती है ना, गाड़ियों की हो सकती है, इंसानों की आवाज़ हो सकती है। तो बहुत सारी आवाज़ वहाँ पर आपको सुनाई दे सकती है। Make a list of sound that you hear in your surrounding. In the music room, अगर आप म्यूजिक रूम की बात करें अपने स्कूल के, उसमें क्या होगा, आपने बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट देखे होंगे, है ना। तो sounds made by the musical instrument, जैसे फ्लूट, तो जो आपकी बांसुरी होती है उसकी आवाज़ आपने सुनी होगी, तबला हो गया उसकी आवाज़, हारमोनियम की आवाज़, तो इन सब की आवाज़, आपका गिटार हो गया, सितार हो गया, इन सब की अगर आवाज़ अगर आप ध्यान देंगे तो हर किसी की आवाज़ डिफरेंट होती है। और उन अगर इन इंस्ट्रूमेंट को हम जो है प्ले करते हैं तो यहाँ से एक साउंड भी निकलती है जिसकी हम बात करें, ठीक है। How is sound produce, तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है कि साउंड प्रोड्यूस कैसे होती है, ठीक है। कह रहे how does it travel from one place to one other place. अब पता चला कि आपको कोई एक मान लो कि 100 मीटर या 50 मीटर या 10 मीटर दूर से कोई आवाज़ लगा रहा है ना, अब कोई 10 मीटर दूर से आपको आवाज़ लगा रहा है, अब आपको वहाँ से यहाँ तक कैसे सुनाई दिया? तो कह रहे हैं कि ये कैसे ट्रैवल करी, मतलब जो 10 मीटर की जो डिस्टेंस थी उसको ट्रैवल कैसे किया साउंड ने। कह रहे how do we hear sound, हम जो है साउंड को कैसे सुनते हैं। Why are some sound louder than others, कुछ आवाज़ जो है वो दूसरी आवाज़ों से कैसे ज़्यादा तेज़ होती है, लाउडर होती है। अगर आप जो है वो बॉयज़ और गर्ल्स की आवाज़ में अगर कंपैरिजन करें तो दोनों की आवाज़ क्या होती है, डिफरेंट होती है। We shall discuss such questions in this chapter. तो जो क्वेश्चंस है कि साउंड होती क्या है, ये कैसे ट्रैवल करती है, साउंड को कैसे हम सुनते हैं, और साउंड जो है वो लाउडर होती है, कुछ साउंड्स जो है वो लाउडर हैं अदर्स, ये सारे क्वेश्चन आपको इस पूरे चैप्टर के अंदर मिलेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं कि साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है। तो sound is produced by a vibrating body. तो सबसे इंपॉर्टेंट है आप ये याद रखना कि साउंड जो प्रोड्यूस होती है वो किससे प्रोड्यूस होगी, वाइब्रेटिंग, क्या, वाइब्रेटिंग बॉडी, वाइब्रेटिंग बॉडी से प्रोड्यूस होती है, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं, देखो करें कि touch the school bell when not in use, जब वो स्कूल की बेल जो है वो यूज में नहीं हो रही तब आप उसको टच करें, आपको जो है वो किसी तरह का कोई वाइब्रेशन नहीं देखेगा। लेकिन आप जो उसको एक बार जब वो साउंड प्रोड्यूस कर रही होगी, जो बेल है, है ना, तो वो साउंड प्रोड्यूस कर रही होगी, तो तब उसको आप टच करें तो आपको लगेगा कि ये जो है वो हल्की हल्की वाइब्रेट करिए, आपको थोड़ा सा वाइब्रेशन वहाँ पर महसूस होगा, ठीक है। उसके अंदर आपको क्या होगा, वाइब्रेशन महसूस होगा और वाइब्रेटिंग, ठीक है।
अब देखो इसके लिए इन्होंने एक एक्टिविटी है कि अब आप मान लो कि आपने बेल को टच करने का आपको नहीं मौका मिल रहा है, कोई बात नहीं, आप अपने घर में इस तरह से कोई भी कुकर या फिर इस तरह का फ्राई पैन जो है वो आप ले सकते हैं, उसको ऐसे लटका सकते हैं डोरी के साथ, ठीक है। कोई भी जो आपके पास अगर कोई बोल सकते हो कि किसी के आप जो है वो किसी डोरी के साथ जो है यहाँ पर लटका सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ बात करें टेक अ मेटल प्लेट, आपने कोई भी मेटल प्लेट ले ली या फिर शैलो फ्राइंग पैन, लेकिन शैलो फ्राई पैन लेना है, कुकर आप जो है वो ना यूज़ करें तो बेटर है, लेकिन फिर भी कुकर में भी हो जाएगा ये, है ना। Hang it at a convenient place in such a way that it does not touch any wall, ये किसी भी वॉल को टच नहीं करती हुई इस तरह से आपको उसको जो है वो हैंग कराना है, ठीक है। मतलब उसको इस तरह से लटकाना है कि वो किसी भी वॉल को आसपास किसी और दूसरे ऑब्जेक्ट को टच नहीं करती हो। Now strike it with a stick, stick से आप टच कर इस तरह से स्ट्राइक कर सकते हैं ना, या फिर आप जो है वो चमचा होता है उसके थ्रू कर सकते हैं। Touch a plate और pan gently with your finger, जब आपने उसको जो है वो स्ट्राइक किया उसके बाद आप उसको टच करें जेंटली, मतलब हल्के से, ठीक है, ये नहीं पूरे हाथ से पकड़ लिया, ये नहीं करना है, आपको हल्के से उसको टच करना है। Do you feel the vibration, तो इसका आंसर है यस, उस पर आपको वाइब्रेशंस मिलेंगे और इसके वाइब्रेशंस की वजह से ही आपको जो है वो साउंड सुनाई दे रही है। साउंड जो सुनाई दे रही है वो इसकी वजह से, ध्यान दे रही है, इसी की वजह से ही आपको सुनाई दे रही है। देखो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो साउंड है वो कौन प्रोड्यूस कर रहा है। Sound always produces by vibrating objects. कौन? vibrating objects, ठीक है, ध्यान रखना। तो sound always produces by vibrating objects, without vibration आप साउंड प्रोड्यूस नहीं कर सकते, ठीक है। Again strike the plate with a stick and hold it tightly with your hands. Immediately after striking, do you still hear the sound? Touch the plate after it stop producing sound, can you feel the vibration now? तो ये जो आपका प्रैक्टिकल ये बहुत आसानी से आप घर पे कर सकते हैं, आप आज ही करें इसको, है ना। जब ये वीडियो खत्म हो जाए उसके बाद आप इसको जो है वो आराम से अपने घर पर ये प्रैक्टिकल कर सकते हो। अब एक्टिविटी आप 13.2 देखो, जो आप जनरली करते हो, बहुत सारे स्टूडेंट करते थे, मैं भी करता था इस तरह की एक्टिविटी, ठीक है। तो ये आपके पास एक बॉक्स है, ठीक है। अब आपने क्या करा, इस तरह की दो पेंसिल यहाँ रख दी इस तरह से। अब ये जो रबर है, है ना, इस रबर को इस तरह से आपने इसको लगा दिया। अब करेंगे क्या, इस रबर को आप खींच कर, मतलब थोड़ा सा ऊपर को खींच कर छोड़ दिया, तो ये जो रबर है वो वाइब्रेट करेगी और यहाँ पर जो है बार बार हिट करेगी, जिससे यहाँ पर साउंड प्रोड्यूस होगी। कह रहे हैं टेक अ रबर बैंड, है ना, put it around the longer side of the pencil box, insert two pencil between the box and stretched rubber, ठीक है। इस तरह से जो ये सेटअप दिया, इस तरह से आपको सेटअप में पेंसिल जो है वो लगानी है। उसके बाद आप देखें, now pluck the rubber band somewhere in the middle, do you hear any sound, does the band vibrate? Yes, जो बैंड हमारा है वो वाइब्रेट करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखो कुछ टर्म जो इंपॉर्टेंट टर्म है, करें कि the to and fro, ठीक है, देखो ध्यान रखना, टू एंड फ्रो, टू एंड फ्रो बोलो आप, या फिर उसको बोल सकते हो टू को बोलते हैं बैक और फ्रो को बोलेंगे फोर्थ। फोर्थ का मतलब आगे की तरफ, तो आगे और पीछे मतलब vibration जो होगा, जैसे मान लो रबर यहाँ पर है ये, तो ये ऊपर भी जाएगी और नीचे जाएगी, तो इस पोजीशन से ये ऊपर, उसके बाद नीचे, फिर ऊपर, फिर ये नीचे, इस तरह से, है ना। तो टू एंड फ्रो या फिर बोल देंगे back and forth motion of an object is termed as vibration. तो आपसे कोई पूछे कि what is vibration, तो हम कहेंगे टू एंड फ्रो और back and forth motion of any object is termed as vibration, as you learn in the class 7। Class 7 में आप पढ़ चुके हैं। When a tightly stretched band is plucked, it vibrates and produces sounds. When it stops vibrating, it does not produce any sound. तो जब vibration आपका रुक जाएगा उसके बाद sound produce नहीं होगी, ठीक है। चलिए अब एक्टिविटी थर्ड देख लो। थर्ड एक्टिविटी जो है, तो इसका जो है देखो ये छोटा सा चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आगे के लिए जब आप क्लास 10th 9th में जाएंगे तो ये बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। तो यहाँ आप बात कर रहे हैं कि टेक अ मेटल डिश, आपने क्या ले ली, मेटल डिश ले ली। पोर वाटर, हमने उसके अंदर क्या किया, जो वाटर है उसको फिल कर दिया। In it strike it its edges by a spoon, spoon से हम उसकी एजेस को जो क्या कर रहे हैं, स्ट्राइक कर रहे हैं कि do you hear any sound, do you hear a sound, yes. Again strike the plate and then touch it, can you feel the dish vibrating, yes, dish जो है वो वाइब्रेट करेगी। विदाउट vibration आपकी साउंड प्रोड्यूस नहीं हो सकती, ध्यान रखना इस बात का। तो vibration तो होना है। Strike the dish again, look at the surface of the water, water की सरफेस पर आपको क्या करना है, देखना है। कह रहे do you see any waves there, now hold the dish, what change do you observe on the surface of the water, can you explain the change, is there a hint to connect sound with the vibration of a body, ठीक है। तो साउंड जो है वो तभी प्रोड्यूस होगी जब vibration होगा। ये यहाँ पर इनका, तो यहाँ पर ये जो है इस तरह से उन्होंने वाटर को फिल कर रखा है, इसके अंदर जो है वो वाटर है, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे vibration plate produces waves in the water, तो वाटर्स के अंदर आपको इस तरह के ये वेव्स दिख रहे हैं इस तरह से, है ना। तो उस साउंड की वजह से क्या हो रहा है, वेव्स प्रोड्यूस हो रहे हैं इसके अंदर, ठीक है। अब यहाँ ध्यान दें, कह रहे हैं कि we see that the vibrating object produces sound, जो वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट है वो साउंड को प्रोड्यूस कर रहा है। In some cases the vibration are easily visible to us, तो कुछ केसेस में तो vibration आपको आसानी से दिखेंगे, but in most of the cases their amplitude is so small, इतना स्मॉल होगा कि आप उनको देख नहीं पाएंगे, सिर्फ फील कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा जो स्कूल की बेल होती है उसके अंदर है ना, जो घंटा लटका होता है, अगर उसमें आप देखेंगे तो आप जैसे रबर वाले केस में आप vibration देख पा रहे थे, लेकिन अगर मैं फ्राई पैन की बात करूँ क्या आप vibration देख रहे हैं, नहीं देख पा रहे हैं, ठीक है। जैसे आप मटके को अगर थोड़ा सा ये मटका है इसको आप जो है वो पीट रहे हैं तो क्या आप vibration देख पा रहे हैं इसके अंदर, नहीं, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो है वो साउंड प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है। अब एक्टिविटी नेक्स्ट देख लो, नेक्स्ट एक्टिविटी 13.4 है, टेक अ हॉलो कोकोनट, ठीक है। ये हॉलो कोकोनट Shell and make a musical instrument ektara, ठीक है, क्या है ये इकतारा बना लो आप उससे। You can also make it with the help of earthen pot, मतलब जो मिट्टी का जो बर्तन होता है उससे बना सकते हो आप। उस मिट्टी के बर्तन को कुछ इस तरह की जो प्याली नुमा शेप है ना, उस शेप में ले लो। कह रहे हैं कि उस शेप में आप काट लो उसको। तो कह रहे हैं play this instrument and identify its vibrating part, तो उसके वाइब्रेटिंग पार्ट को आपको क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है। तो देखो, make a list of familiar musical instrument and identify their vibrating parts. A few examples are given in the table 13.1। Complete the rest of the table, आपको रेस्ट ऑफ the table आपको यहाँ पर फिल करना है। अब देखो musical instruments and their vibrating parts. तो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट क्या, वीणा, ठीक है, वीणा के अंदर स्ट्रेस्ड स्ट्रिंग होती है, तबला के अंदर स्ट्रेस्ड मेम्ब्रेन होती है, फ्लूट के अंदर क्या होता है, एयर कॉलम होता है। ऐसे ही आप अगर आप बात करें, जैसे मैंने यहाँ पर ले लिया गिटार, तो गिटार के अंदर अगर आप देखेंगे तो क्या होगा, स्ट्रेस्ड, क्या होगा, स्ट्रेस्ड स्ट्रिंग, ठीक है, उसके अंदर भी स्ट्रिंग होती है, स्ट्रेच स्ट्रिंग, ठीक है। ऐसे और भी आप ले सकते हो, ठीक है, फ्लूट वगैरह ले सकते हो। कह रहे many of you might have seen the manjira. तो मंजरा मतलब ये है सिंबल्स, ठीक है, सिंबल्स, और ये लिखा है घाटम एंड नूट, नूट क्या, मड पॉट्स, ये वाला मड पॉट, एंड करताल। करताल आपने देखा होगा इस तरह के दो छोटे छोटे आप हाथ से करताल को जो वो हाथ से बजाते हैं, ठीक है। आप अगर इंडियन आइडल देखते होंगे तो उसमें जो स्पेशली राजस्थान वगैरह से जो सिंगर्स आते हैं तो करताल बजाते हैं, जो हाथ में लेके बजाते हैं, ठीक है। दो ये लकड़ी के टुकड़े होते हैं ना, उससे हम यहाँ पर म्यूजिक प्रोड्यूस करते हैं, करताल से, करताल बोलते हैं उसको। कहने कि these instruments are commonly used in many parts of our country. These musical instruments are simply beaten और स्टक। इन इंस्ट्रूमेंट को हम सिंपली क्या करते हैं, बीट करते हैं, पीटते हैं, ठीक है। अगर आप मंजरा को देखें तो मंजरा हमारी क्या है, देखो ये वाला हमारा क्या मंजरा, जो आपने देखो दो हाथ में लेके और वो पीटते हैं इस तरह से, है ना, प्लेट नुमा होती है चीज़ें। और यहाँ पर बात करें these musical instrument simply beaten and struck. Can you name a few other musical instrument of this type? You too can make a musical instrument. आप भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बना सकते हैं, ठीक है। सो ये बहुत ही आसान है। अब चलो नेक्स्ट देखते हैं एक्टिविटी 13.5। तो 13.5 में क्या करेंगे, कह रहे हैं कि take 6 to 8 metal balls, है ना, और टम्बलर्स। तो इस तरह से आप गिलास ले सकते हो या फिर आप मेटल के बॉल ले सकते हो, मतलब प्याले ले सकते हो। Fill them with the water up to the different levels. अब यहाँ पर आपने क्या करा है, अब यहाँ पर आपने जो देखो, अगर आप देखें यहाँ पर वाटर देखो सेम टाइप के ले लिए, 1 2 3 4 5 ले लिया है ना, 1 2 3 4 एंड 5। अब इसमें जो वाटर का लेवल देखो तो इसमें सबसे ज़्यादा है, फिर उससे कम, फिर उससे कम, उससे कम, सबसे कम, है ना। तो हमने डिफरेंट लेवल, डिफरेंट लेवल पर आपने क्या ले लिया, वाटर ले लिया उनका डिफरेंट लेवल्स पर, increasing gradually from one end to other end. Now take a pencil और आप and strike two balls gently, gently मतलब आराम आराम, धीरे धीरे, इतना तेज मान लो कि अगर ये आप इतना तेज नहीं बजाना कि वो गिर जाए एक तरफ को, ठीक है। तो strike all them in succession, you will hear the pleasant sound. आपको कौन सी साउंड, एकदम प्लीजेंट का मतलब होगा कि एकदम आपको थोड़ा सा सुकून महसूस होगा, उसको बोलते हैं प्लीजेंट साउंड। जैसे अगर मैं बात करूं प्लीजेंट जो वर्ड है, एक ऐसी साउंड जो आपको खुश करे, आपको जो है वो सुकून महसूस कराए, उसको प्लीजेंट बोलेंगे। लेकिन यही प्लीजेंट साउंड दूसरे के लिए क्या हो सकती है, दूसरे के लिए NOISE हो सकती है। कैसे, ये चीज़ हम इस चैप्टर के लास्ट में पढ़ेंगे, ठीक है। कैसे हो सकती है वो मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। जैसे मान लो, चलो एग्जाम्पल, आपको कोई भी सॉन्ग जो है पसंद है, हो सकता है कि आपके दोस्त को वो सॉन्ग पसंद ना हो, तो आपको अगर वो सॉन्ग पसंद है तो आपके लिए तो वो प्लीजेंट सॉन्ग हो जाएगा, प्लीजेंट NOISE हो जाएगी, प्लीजेंट मतलब साउंड हो जाएगी। लेकिन वही सॉन्ग जो है वो अपने आपके दोस्त के लिए अनप्लीजेंट साउंड होगी, जिसको हम बोल, वो कहेगा कि शोर, उसके लिए वो क्या होगा, शोर होगा, ठीक है। चलिए, कह रहे this is your जल तरंग, इसी को हम क्या कहते हैं, जल तरंग कहते हैं, याद रखिएगा ना। तो यहाँ देखें, when we pluck the string of an instrument like a sitar, sound like the sound that we hear is not only that of string, ठीक है। तो वो जो साउंड है, जैसे आपने गिटार बजाया, सितार की जो स्ट्रिंग है उसको आपने प्लग किया, खींचा उसको, तो वो जो साउंड होगी वो उस वायर की नहीं होगी, उस जो आपका स्ट्रिंग है उसकी नहीं होगी, वो होल इंस्ट्रूमेंट की होगी, है ना, होल इंस्ट्रूमेंट की आवाज़ होगी। और उससे होता क्या, पूरा इंस्ट्रूमेंट जो वाइब्रेट करता है, ठीक है। The whole instrument is forced to vibrate and it is the sound of the vibration of the instrument that we hear. Similarly when we strike the membrane of the mridangam या मृदंगम, ठीक है, the sound that we hear is not only that of the membrane but the whole body of the instrument, ठीक है। देखो ध्यान दो, अब यहाँ पर हम बात करते हैं, ये तो हमारी हो गई कि साउंड कौन प्रोड्यूस कर रहा है। तो अब याद रखना कि हम कह रहे हैं कि साउंड के बारे में कि वाई साउंड प्रोड्यूस या how sound is produce, है ना, हाउ लिखा है साउंड is produce, या आप बोल सकते हो कि विच, आप बोल सकते हो कि which type of object can be produce sound, ठीक है। अब यहाँ पर आपका हो जाएगा कि साउंड प्रोड्यूस ऑलवेज, साउंड कौन प्रोड्यूस करता है, sound is produce always by the vibrating object. क्या होगा, वाइब्रेटिंग, ठीक है। तो वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट, या फिर बोल सकते हो कि साउंड Always produces by the vibration, है ना, या sound produce only due to a vibration, ठीक है। तो वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट्स की वजह से साउंड प्रोड्यूस हो रही है, ध्यान रखना। When we speak does any part of our body vibrate. आप बोलते समय अपने गले पर हाथ रखें, जब बोलते समय आप अपने गले पर हाथ रखेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपका गला जो है वो वाइब्रेट कर रहा है, ठीक है। आप हाथ रख के अभी अगर अभी ये वीडियो देख रहे हैं तो आप अभी कुछ बोलें, बोलते समय जो है वो आप अपने गले पर जो है ना वो हाथ रखें, आपको 100% जो है वो वाइब्रेशन फील होंगे वहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर उसी टॉपिक को हम कंटिन्यू कर रहे हैं कि साउंड प्रोड्यूस बाय ह्यूमंस। तो जो हम जो साउंड प्रोड्यूस करते हैं उसके बारे में यहाँ बताया गया है कि ह्यूमंस कैसे साउंड प्रोड्यूस करते हैं। तो इसके बारे में हम ऑलरेडी जो है जो बायो वाला पार्ट था उसमें कवर कर चुके हैं। अब देखें क्या speak loudly for a while, कुछ देर के लिए आप लाउडली बोलें, लगातार बोलें। सिंग अ सॉन्ग, सॉन्ग गा सकते हैं, कुछ आप कुछ भी बोल सकते हैं ना, गुनगुना सकते हैं। अब कह रहे हैं कि जैसे मधुमक्खी वगैरह, कोई मधुमक्खी होती है, मक्खी होती है जो गुनगुनाती है, उस तरह का आप आवाज़ निकाल सकते हैं, है ना। उस समय निकालते समय अपने गले पर आपको हाथ रखना है, फिर आप चेक करें कि आपका जो गला है वो वाइब्रेट करता होगा, ठीक है। Put your hand on your throat, गले पर आपको रखना है as shown in the figure. तो फिगर में जो रखा गया तो इस तरह से आप, है ना, जो VOICE BOX होता है आपका, वहाँ पर आप यहाँ पर इस तरह से आप अपने हाथ को रखें, या पूरा हाथ भी रख सकते हैं, नो प्रॉब्लम है ना, पूरा हाथ भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, फिर भी आपको जो है वो महसूस होगा, है ना, फील होगा। कह रहे do you feel any vibrations, yes, इसका आंसर क्या होगा, यस। ये प्रैक्टिकल तो बहुत आसान है, आप कर सकते हैं। अब देखो ऐसा होता क्यों, इसके बारे में ये बताया गया है, ठीक है। अब हमारे गले में हमेशा क्या होता है, VOICE BOX होता है ना। तो VOICE BOX जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। In a human the sound is produced by voice box, और जिसको बोलते हैं LARYNX, ठीक है। तो LARYNX जो हमारा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Put your fingers on the throat and find hard bump that seems to move when you swallow, है ना। This part of the body is known as the voice box. तो ये हल्का सा जो निकला होता है आपके गले में, है ना, जिसको हम VOICE BOX बोलते हैं। तो ये जब आपने एडोलेसेंस वाला जो चैप्टर पढ़ा था उसमें मैंने ये आपको बताया था एडोलेसेंस वाले में, ठीक है। तो एडोलेसेंस के टाइम में ये जो आपका VOICE BOX है वो आपका डेवलप होता है, और उसी समय जो है वो आपकी वॉइस जो है वो चेंज होती है, है ना। जब आप 9 साल के 10 साल के हो जाते हैं उस समय की बात हो रही है। तो अभी आप जो है वो Class 8 में, तो आप एडोलेसेंस एज में, तो इस समय की बात हो रही है, ठीक है। This part of a body is known as voice box. It is the upper end of the wind pipe. तो विंड पाइप जो आपका होता है, जो सांस लेने वाला पाइप है, उस पाइप का अपर पार्ट होता है ना। टू वोकल कॉर्ड्स, क्या बोल रहे हैं ये, two vocal cords are stretched across the voice box. यहाँ देखें ये आपका एक ये है और ये इस तरह से आपका निकला हुआ है, ये देखें दो है ना। वॉइस बॉक्स ऑफ the और larynx in such a way that it leaves a narrow slit between them.
ठीक है, between them for passage, एक minute, narrow slit between them passage of air. अब यहाँ देखें तो ये देखो, ये पैसेज है, ये वाला, इसकी बात हो रही है ये, ठीक है। अब यहाँ पर अगर देखें तो कहना है कि when the lungs force air through the slit, slit के थ्रू जो है वो एयर को फोर्स करते हैं, the vocal cords vibrate producing sound. Muscles attach to the vocal cords can make a cord tight और लूज। तो यहाँ पर जो मसल्स हैं, जैसे जो रियाज करते हैं, जो सिंगर्स होते हैं, वो पूरा गले पे जो VOICE BOX है उस पर ही तो काम करते हैं। वो डेली जो रियाज करते हैं उसका मतलब यही होता है कि आपका जो VOICE BOX है और आपके जो लंग्स हैं उनको वो स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। आपने देखा होगा जो सिंगर्स होते हैं वो काफ़ी लंबी सांस ले सकते हैं ना, बहुत देर तक एक ही सांस को रोक सकते हैं। तो वो कैसे, वो लंग्स एंड जो आपका VOICE BOX है उस पर काम करते हैं। उस जब हम रियाज करते हैं तो इन्हीं दो चीज़ों पर ज़्यादा हम वर्क करते हैं, जिससे ये चीज़ें हमारी स्ट्रॉन्ग हो जाए, है ना। When the vocal cords are tight and thin, vocal cord tight and thin होगा, the type और a quality of voice is different, जो क्वालिटी होगी वो डिफरेंट होगी from that when they are loose and thick. Let us see how the vocal cords function. जो वोकल कॉर्ड्स है वो किस तरह से फंक्शन करती है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक एक्टिविटी है, उसको कर लेते हैं। अब देखो यहाँ ध्यान दो, कहना है कि take a two rubber strip, आपने दो रबर स्ट्रिप ली of the same size, place these two pieces one above another, ठीक है, एक दूसरे के ऊपर आपने रखी, stretch them tight. Now blow air through the gap between them. अब उनके जो बीच में जो गैप है उससे हम क्या कर रहे हैं, हम हवा जो है, जो एयर है उसको ब्लो कर रहे हैं, फूंक मार रहे हैं उसके अंदर, ठीक है। As the air blows through the stretched rubber strip a sound is produce, sound produce होगी। You can also take a piece of paper with a narrow, देखो यहाँ पर इस तरह से है ना, ये रबर के टुकड़े ले सकते हो आप, या रबर स्ट्रिप ले सकते हो, और ऐसे भी कर सकते हो जो इस बच्चे ने किया है, ठीक है, इस तरह से आप ले सकते हैं। तो कह रहे हैं कि narrow slit and hold it between the two fingers as shown in the figure. Now blow through the slit and listen the sound. Our vocal cords produce sound in the similar manner. तो हमारी जो वोकल कॉर्ड है वो इसी तरह से काम करती है, ठीक है। अब यहाँ बात करें नेक्स्ट, कहना कि the vocal cords in men are about 20 mm long. ध्यान रखना कितनी लंबी होती है, 20 mm। 20 mm का मतलब समझ रहे हो, 20 mm मतलब 2 सेंटीमीटर, क्या 2 सेंटीमीटर लॉन्ग होती है। In women these are about 5 mm shorter, मतलब आप बोल सकते हो कि 15 mm की होती है या फिर 1.5 सेंटीमीटर होती है वुमेन के अंदर। Children have very short vocal cord, children का बहुत छोटी होती है। This is the reason why the voices of the man, women and children are different. तो VOICE BOX या फिर बोल सकते हो कि वोकल कॉर्ड्स की वजह से जो आवाज़ है वो डिफरेंट होती है मैन की, वुमेन की एंड जो चिल्ड्रेंस होते हैं उनकी, ठीक है। यहाँ देखिए sound needs some medium for propagation. तो अब देखो दो चीज़ें हमारे यहाँ पर हो गई। एक हमने पढ़ा कि साउंड जो प्रोड्यूस होगी वो vibration से होगी, ठीक है, सबसे पहला vibration से, और दूसरा जो हमारा है वो यहाँ पर क्या है, दूसरा यहाँ पर हमारा है कि जो मैंस मतलब ह्यूमन के अंदर साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है। थर्ड हम बात करेंगे मीडियम ऑफ प्रोपोगेशन। जैसे मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ, है ना, और यहाँ से ये जो आवाज़ है वो माइक में रिकॉर्ड हो जा रही है, और आप जब इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये जो आपका फ़ोन है या फिर लैपटॉप है या सिस्टम है, वहाँ पर जो स्पीकर है उसमें ये आवाज़ सुनाई दे रही है। अब वो आवाज़ जो है वो आपके कानों तक जा रही है। अब आप कान के अंदर तो ये फ़ोन थोड़ी नहीं है आपका, अब आपके कानों तक ये आवाज़ कैसे जा रही है? मतलब अगर आपका फ़ोन मान लो टेबल पर रखा है और आप थोड़ा दूर है, या फिर आप जो है वो कोई टीवी देख रहे हैं, तो वहाँ की वो स्पीकर की आवाज़ आपके कानों तक कैसे आती है? वो एक मीडियम है, ये उसके थ्रू प्रोपेगेट कर रही है। जैसे अगर आप घर में बैठे हैं तो कौन सा मीडियम हो, एयर हो जाएगी, तो एयर के थ्रू जो है वो प्रोपेगेट कर रही है। जैसे मान लो आप फ़ोन पे बात कर रहे हैं, तो फ़ोन पे बात करें तो ये आवाज़ कैसे ट्रेवल कर रही है, एयर के थ्रू, वायर के थ्रू, है ना, बहुत सारे बीच में मीडियम्स आ जाएंगे, समझ रहे हैं। अब उसी के बारे में बात करें मीडियम ऑफ प्रोपोगेशन, तो मीडियम ऑफ प्रोपोगेशन एयर हो सकता है हमारा, solid हो सकता है, liquid भी हो सकता है, ठीक है। तो when you call up your friend who is standing at a distance, मतलब जैसे मान लो आप दिल्ली में हैं और आप अपने दोस्त को यूपी में कहीं कॉल कर रहे हैं, ठीक है, तो यूपी में मतलब मान लो 300 किलोमीटर, 400, 500 या 1000 किलोमीटर कहीं पर आपका दोस्त है। अब वहाँ पर वो कैसे आपकी आवाज़ सुन पा रहा है? आप फ़ोन कर रहे हैं तो फ़ोन में कैसे है ना, वो कैसे प्रोपोगेशन हो रहा है। Your friend is able to hear your voice, how does the sound travel to her, कैसे वो साउंड जो है वो ट्रैवल कर रही। तो बहुत सारी जैसे मान लो ये आप हैं, आपने यहाँ कान में लगा के फ़ोन पे आप बोल रहे हैं, तो आपके मुंह से जो आवाज़ निकल रही वो थोड़ी सी एयर के थ्रू ट्रैवल होकर इसके माइक में जा रही और इसके फ़ोन से सिग्नल जा रहा है, टावर के पास जा रहा है यहाँ पर, और ये जो टावर है वो दूसरे टावर से कनेक्ट होगा जो आपका फ्रेंड है यहाँ पर, है ना, उसके आसपास के टावर से। तो यहाँ पर बहुत सारा मीडियम बीच में है, फिर ये टावर के थ्रू, अब यहाँ से जो आपके टावर के थ्रू जा रही है ये सारी क्या एयर है बीच में, और बहुत सारी डिवाइसेस बीच में लगी होती है, उसके थ्रू प्रोपोगेशन होता है। Take a metal glass tumbler, make sure that it is dry. Dry इसलिए क्योंकि आप इसके अंदर फ़ोन रखेंगे, अगर आपने गिलास के अंदर जो है वो पानी वाले गिलास में अगर फ़ोन रख दिया ख़राब हो जाएगा। Place a cell phone in it, remember that the cell phone must not be kept in water. Can ask your friend to give a ring this cell. तो आप अपने दोस्त को बोलो कि कॉल करें, है ना, मेरे फ़ोन पे, तो आपका फ़ोन जो है वो डिफरेंट तरह की आवाज़ निकली उसमें। आप ये काम तो बहुत आसानी से कर सकते हैं, आप कोई सॉन्ग बजा के रख सकते हैं उसके अंदर, फ़ोन के अंदर, वो किसी भी गिलास के अंदर, ठीक है। Phone from another cell, listen the ring carefully, now surround the rim of the tumbler when your hand, और अपने हाथों से आप जो है वो थोड़ा सा उस गिलास को थोड़ा बंद करें। अब क्या होगा, थोड़ा सा डिफरेंट आवाज़ आएगी, है ना। फिर आप put your mouth on the आप हाँ ठीक है, देखो अगर मैं यहाँ देखूँ तो कहना है sound needs a medium to travel. कह रहे हैं कि opening between your hands, indicate your friend to give a ring again, listen the ring while sucking air from the tumbler. आप उस एयर को सक कर रहे हैं, फिर आप सुने। कह रहे does the sound become fainter as you suck, remove the tumbler from your mouth, does the sound become loud again? Yes, बिल्कुल सही बात है। अब देखो यहाँ देखते हैं नेक्स्ट, कह रहे हैं कि can you think of an explanation, is it possible that decreasing amount of air in the tumbler had something to do with decreasing loudness of the ring. अब देखो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आप समझ लें कि जैसे जो गिलास था उसमें आपने क्या किया, एक फ़ोन रखा इस तरह से, ये फ़ोन रखा है, ठीक है, ये आपका फ़ोन है। अब इस गिलास के ऊपर आपने, आपके दोस्त ने इस पर कॉल किया, आपने इस गिलास पे ऐसे हाथ रख के और आपने क्या किया, उसके अंदर की एयर को सक कर लिया। तो होगा क्या कि इसके अंदर एयर नहीं है, क्योंकि आपने काफ़ी एयर सक कर ली तो उसके अंदर एयर काफ़ी कम हो गई, और होगा क्या कि उसकी जो आवाज़ हो जाएगी काफ़ी फाइनर हो जाएगी, मतलब पतली हो जाएगी, ठीक है। जैसे ही आप जो है वो अपने हाथ को हटाएंगे तो होगा क्या कि इसकी जो आवाज़ है वो आपकी फिर से लाउडनेस हो जाएगी। इसका मतलब जो वॉइस है, जो साउंड है, है ना, या जो उसकी रिंग टोन है वो जो है वो किस पर डिपेंड कर रही है, उसकी जो लाउडनेस है डिपेंड किस पर कर रही है, एयर पे कर रही है, ठीक है। तो एयर अगर ज़्यादा होगी, एयर एज अ मीडियम काम कर रहा है वहाँ पर, तो एयर ज़्यादा होगी तो वहाँ पर लाउडनेस भी ज़्यादा होगी, ठीक है। Indeed if you had been able to suck all the air in the tumbler the sound would be stop completely. अगर आपने उसके अंदर की सारी एयर को सक कर लिया, ऐसा पॉसिबल नहीं है, लेकिन मान लो कि आपने उसको क्या बना दिया, vacuum बना दिया। अगर आपने उसको vacuum में कन्वर्ट कर दिया है ना, vacuum का मतलब वहाँ पर कोई भी एयर नहीं है, then क्या होगा कि आपको आपका दोस्त अगर उस पर कितना भी फ़ोन करे आपको सुनाई देगा ही नहीं। मान लो एक ऐसे रूम के अंदर आप हैं जहाँ पर कोई भी एयर नहीं है, कोई मीडियम नहीं है, और उसके अंदर की जो एयर है आपने एकदम खाली कर, मतलब vacuum रूम है, रूम क्या है, vacuum है, एकदम एकदम खाली है, उसके अंदर कोई एयर नहीं है। अब अगर आपकी टेबल के पास कितने भी फुल टोन में आप बजा लो सॉन्ग, है ना, आपके पास आपके कानों तक वो आवाज़ आएगी नहीं, क्योंकि जो साउंड है वो vacuum के थ्रू प्रोड्यूस जो है वो प्रोपेगेट होती ही नहीं है। मतलब साउंड को जो है वो मीडियम चाहिए प्रोपेगेशन के लिए। मीडियम क्या हो सकता है आपका, एयर, एयर का मतलब यहाँ gas हो सकता है, यहाँ पर आपका liquid हो सकता है, यहाँ पर आपका क्या हो सकता है, solid हो सकता है, ठीक है, क्या हो सकता है, solid। तो इन तीनों में से कोई भी मीडियम चलेगा, ठीक है। कहने कि actually sound needs a medium to travel, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको आप इंपॉर्टेंट लिख लें इस तरह से कि ना when air has been removed completely from the vessel it is said that there is a vacuum. और वहाँ पर अगर vacuum है, अगर वहाँ पर vacuum है then क्या होगा उस केस में, in the vessel the sound can not be travel through the vacuum. तो vacuum के थ्रू जो है वो साउंड ट्रेवल नहीं करेगी, ठीक है। अब मैं कह रहा हूँ does sound travel in the liquid, liquid में यस बिल्कुल ट्रेवल करेगी। अब ये एक्टिविटी आप कर लो, इसमें देखो हो क्या रहा है, जैसे ये जो है वो एक आपका कोई बकेट है, बकेट के अंदर वाटर भर रखा है, आपने क्या करा उस हाथ से उस पानी के अंदर जो घंटा ले गए और उस बेल को आप बजा रहे हैं अंदर बकेट के अंदर, तो आप अगर कान लगाएंगे एकदम उस पर उसके सरफेस है तो आपको पक्का वहाँ पर सुनाई देगा, है ना, समझ रहे हैं। तो लेकिन स्पीड जो है वो एयर से भी ज़्यादा होती है इसके अंदर, ध्यान रखना। कह रहे हैं place your ear gently on the water surface, be careful, आपका जो कान है वो पानी के अंदर नहीं चलेगा वरना वाटर भर जाएगा कान के अंदर, है ना। Water should not enter your ear. Can you hear the sound of the bell? Does it indicate that sound can travel through the liquids? तो लिक्विड के थ्रू साउंड ट्रेवल करती है, ठीक है। अभी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ लास्ट में, ठीक है। That is how whales and dolphins might be communicate under water. तो जो वेल्स होती हैं या फिर जो डॉल्फिन्स होती हैं वो एक दूसरे से कम्युनिकेट करती हैं, बात कर पाती हैं यहाँ पर, ठीक है। अभी अगर let us find out if sound can travel through solid also. अब चलो अब हम ये देख लेते हैं क्या सॉलिड के थ्रू भी ट्रैवल करती हैं, उसके लिए एक एक्टिविटी फिर से कर लेते हैं। तो एक्टिविटी कुछ ये है, देखो ये इसके पास स्केल है लोहे का, यहाँ पर आप कोई जो है वो पाइप ले सकते हो लोहे का, ये इसके कान में लगाओ और यहाँ पर आप हल्का सा इसको जो है क्या करो, जेंटली पुश करो, वो पुश नहीं उसको स्ट्राइक करो हल्का सा, है ना, चम्मच से कर सकते हो आप, हाथ से कर सकते हो। तो देखो टेक अ मीटर स्केल और a long metal rod, hold it at one end to your ear, ask your friend to gently scratch or tap to the other end of the scale. आपको वो जो टैपिंग की स्पीड है, आपने देखो जो अगर आप जो है वो ऐसे एरिया को बिलोंग करते हैं जहाँ से रेलवे पास होती है, तो हम क्या करते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे, हम छोटे थे तो हम क्या करते थे, मतलब मेरा घर जो है वो एकदम रेलवे की पटरियाँ है ना उसके बराबर में ही समझ लो, है ना। तो हम क्या करते थे कि अगर 1 किलोमीटर दूर ट्रेन है तो कान जो पटरियाँ है ना उस पर कान लगा लेते थे, तो उससे पता चल जाता कि ट्रेन आ रही है, है ना, तो उसकी आवाज़ सुनाई दे जाती थी वहाँ पर। Can you hear the sound of the scratch? Ask your friend around you if they able to hear the same sound. जो पास में दोस्त खड़े होंगे वो बिल्कुल नहीं सुनाए, उनको सुनाई नहीं देता होगा, है ना, इतना नहीं, इतनी दूर तक सुनाई नहीं देगा, लेकिन आपको वो दूसरा एंड जो है वो कान पे टच करना पड़ेगा। You can also perform इस तरह से, जैसे आपका दोस्त है वो, आप जो है वो यहाँ पर इसको क्या कर रहे हैं, हल्का सा पुश कर रहे हैं या स्ट्राइक कर रहे हैं उस पर, और जो दूसरा बच्चा है ये ऐसे कान लगाया है, ठीक है, तो आपको ये आवाज़ जो बहुत क्लियरली यहाँ तक सुनाई देगी, ठीक है।
अब यहाँ बात करते हैं कि above activity by placing your ear at one end of a long wooden or metallic table and asking your friend to gently scratch the other end of the table, ठीक है। स्क्रैच करो या उसको आप जेंटली उसको क्या कर सकते हैं, हल्के से पीट सकते हैं, स्ट्राइक कर सकते हैं, ठीक है। We find that sound can travel through wood or metal. In fact sound can travel through any solid. किसी भी सॉलिड के थ्रू साउंड जो है वो ट्रेवल कर सकती है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट, देखो ये चीज़ तो आपने बहुत की होगी है ना बचपन में, और नहीं की तो ज़रूर करके देखिएगा। ये दो इन्होंने इस तरह के देखो, ये इस तरह का आप एक्टिविटी कर सकते हो। तो you can perform interesting activities to show the sound can also travel through string, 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 क्योंकि ये क्या सॉलिड है, इसके थ्रू आराम से ट्रैवल कर सकती है, ठीक है। Recall if you made a toy telephone, can you say that the sound can travel through string, string के थ्रू साउंड जो है वो ट्रैवल कर सकती है बहुत ही आसानी से। We have learned so far that vibrating objects produce sound and it is carried in all direction in a medium. How do we hear it, ठीक है। अब हम इसको सुनते कैसे हैं, ठीक है। अब देखो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको वेरी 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 इंपॉर्टेंट लगा लो। तो अभी तक जो है वो हमने क्या सीखा, हमने सीखा साउंड जो है प्रोड्यूस होती है वो वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट से, फिर ह्यूमन के बारे में, और थर्ड है sound needs medium to propagate, for propagation sound needs a medium. तो मीडियम, अब देखो मैं बता रहा हूँ जो क्वेश्चन आते थे, स्पीड ऑफ साउंड की बात करें तो स्पीड ऑफ साउंड का जो ऑर्डर है किसके अंदर, सॉलिड के अंदर, liquid के अंदर और गैसेस, गैसेस आप बोल सकते हो जैसे एयर है ना, सॉलिड liquid and gas. तो ये ऑर्डर सबसे ज़्यादा जो स्पीड होती है वो सॉलिड में होगी और सबसे कम जो है गैस में होगी। पहले सॉलिड, उसका liquid और liquid और गैस। तो ये velocity of sound in the solid is maximum and in gases it is minimum, ठीक है। अब यहाँ ये बात करें, we hear sound through our ears, तो हम जो साउंड जो सुनते हैं वो अपने कानों की वजह से सुनते हैं, अपने अपने कानों में, ठीक है। हमारे कान में भी क्या होता है, EARDRUM होता है जो वाइब्रेट करता है और उसके वाइब्रेशन की वजह से ही हम आवाज़ को सुन पाते हैं, साउंड को जो है वो हियर कर पाते हैं, सुन पाते हैं। I hope कि आपको ये पूरा वीडियो समझ में आया होगा। अब जो ये वाला पोर्शन है इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगा। और if you have any query और suggestion then you can write it in the comment box. अगर आपको कोई भी सजेशन देना तो सजेशन भी ले सकते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आने वाले टाइम में आपको इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मिलती रहेंगी। और अगर आपको किसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद। I am Ateek Ahmed signing off.